Hello and welcome my dear soul family, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश हैं और अपनों के साथ सुरक्षित हैं। आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं कि आगे आप दोनों के रिश्ते में क्या होने वाला है, आप दोनों का रिश्ता, आप दोनों का सेपरेशन आगे क्या मोड़ लेने वाला है। शुरू करते हैं आज की रीडिंग लेके एंजल्स का नाम। सबसे पहले एंजल्स को शुक्रिया अदा कहेंगे ताकि उनकी हेल्प से हम इंट्यूटिवली आपके पर्सन की फीलिंग्स को देख पाएँ। शुरू करते हैं आज की रीडिंग लेके एंजल्स का नाम, बोलेंगे thank you so much angels. यहाँ पे पहला कार्ड है surrender to the divine, a win win outcome is forecast, what do you need to release, luck is on your side, luck आपकी तरफ है। ये आपके रिश्ते में बताया जा रहा है कि आगे आपके रिश्ता क्या मोड़ लेने वाला है। You are very close to achieving your goal. Okay, देख लीजिए। देखिए, आने वाले टाइम में आपकी बहुत सारी विशेज़ है जो अभी तक पेंडिंग रह गई थी या फिर काफ़ी टाइम से उन विशेज़ को आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे थे, अपनी लाइफ में कुछ न्यू बिगनिंग्स चाह रहे थे और अपनी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें जो है ऐड करना चाह रहे थे जिससे जो है आपकी विश जो है फुलफ़िल हो जाए। तो ऐसा होता हुआ दिख रहा है आने वाले कुछ टाइम में। ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस आने वाले हैं। देखिए, बहुत सारी चीज़ें होने वाली है। अब से आप जिस भी चीज़ में अपना हाथ लगाएंगे ना, उस चीज़ में आपको सक्सीड होना है, ये चीज़ तय है, ये चीज़ लिखी हुई है, क्योंकि आप ना बहुत ज़्यादा लकी साबित होने वाले हैं। जो भी चीज़ आप करेंगे उसमें आपकी विक्ट्री होगी, उस चीज़ में आप जीत ही जाएंगे किसी ना किसी तरीके से। आपको ऐसा लगेगा शुरू में कि बहुत ज़्यादा मुश्किल आ रही है, बहुत ज़्यादा ऐसा लगेगा कि नहीं रास्ता कठिन हो रहा है, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे बोली गई है, यहाँ पे एक बहुत ही प्यारा सा एडवाइस है। जो चीज़ें आपको डरा रही है उसको रिलीज़ कर दीजिए, उसको अपने हाथ से जाने दीजिए। इसका मतलब ये है कि एंजल्स हमसे बोलना चाहते हैं कि अगर कोई फियर है, अगर कोई डाउट है, अगर अपने पर्सन को लेकर ही आप मान लीजिए आपके मन में ये है कि अगर ये मेरे पास कभी भी नहीं लौट के आए तो, ये जो डाउट है, ये जो अनसर्टिनिटी है, ये जो डर है, अगर आप उसको छोड़ेंगे नहीं ना, तब आप नहीं जान पाएंगे कि आगे आपके लिए रास्ते में क्या रखा हुआ है या क्या वेट कर रहा है। अगर कोई चील है, कोई ईगल है, अगर उन्हें बहुत ही प्यारे प्यारे बच्चों के साथ रख दिया जाए तो वो कभी नहीं जान पाएगी कि वो एक गिद्ध है, ठीक है। अनटिल एंड अनलेस अगर उसको आप पहाड़ पे लेके तेज़ी से हवा में उछाल देंगे तो फिर वो जब अपने पंख खोलेगा तो उसको पता चलेगा अच्छा मैं तो उड़ भी सकता हूँ, मैं ज़मीन पे रहने वाला प्राणी नहीं हूँ। ठीक उसी तरीके से जब तक आप उन सारी चीज़ों को रिलीज़ करके, अपने डर को, अपने डाउट को रिलीज़ करके आगे की ओर पंख फैला के उड़ेंगे नहीं तो आपको पता भी नहीं चलेगा आप कितने ऊपर जा सकते हैं। ठीक उसी तरह यहाँ पे बोला गया है कि सरेंडर कर दीजिए डिवाइन को, जैसे कि आप में से बहुत सारे लोग कर भी रहे हैं। जिन चीज़ों को आप कंट्रोल करने की कोशिश करते थे, सपोज़ आप अपने पार्टनर का इंतज़ार करते रहते थे, तो आपने फाइनली इतने टाइम वेट करने के बाद सरेंडर कर दिया है डिवाइन को, सरेंडर कर दिया है डिवाइन टाइमिंग को कि ठीक है, जो होगा होने दो, अगर डिवाइन टाइमिंग चाहती है तो हम ज़रूर मिलेंगे और डिवाइन टाइमिंग जब भी हमें मिलाना चाहेगी तो वो ज़रूर मिलाएगी। ऐसे वेट करके कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ऐसे करने से जो आप दोनों का मिलन है, रिकन्सिलिएशन है, वो और दूर होता जा रहा है। यहाँ पे वर्ड रिकन्सिलिएशन क्यों आया है? वो यहाँ पे इसलिए आया है क्योंकि बहुत जल्दी ना जब आप चीज़ों को रिलीज़ कर देंगे तो बहुत जल्दी आप जो कुछ भी अचीव करना चाहते हैं, सपोज़ बहुत सारे लोगों के केसेस में मुझे ऐसा लग रहा है कि आप चाहते हैं कि आपके पर्सन आपको मैसेज करें, ठीक है, आप दोनों के रिश्ते में कुछ तो हो, क्योंकि बहुत टाइम से ये जो ठहराव आ गया है जिसकी वजह से आप दोनों अटके अटके से महसूस कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है गाड़ी जो है एक जगह अटक गई है और आगे बढ़ ही नहीं रही है। तो फिर वो सारी चीज़ें तब होंगी जब आप अपने अंदर से ये सारी चीज़ों को रिलीज़ करेंगे, ठीक है। देखते हैं आपके पर्सन के मन में अभी इस समय क्या चल रहा है, उनकी करंट फीलिंग्स क्या है। सेवन चक्रा आर्केंजल यूरियल, ओके, बहुत ही प्यारा सा कार्ड आया है। इनडिसीजन, जैसे कि हमें लग ही रहा था कि आपके पर्सन जो है डिसाइड नहीं कर पा रहे, थोड़ा डावाडोल सा फील कर रहे हैं, कभी लगता है जाना चाहिए, कभी लगता है नहीं जाना चाहिए। एंजल ऑफ बैलेंस आपके पास बहुत बार आता है, इसका मतलब ये है कि कोई चीज़ है, दिल और दिमाग जो है इम्बैलेंस सा लग रहा है। डिसीट, एडजस्टेंट पॉसिबिलिटीज़, ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए द टेम्पल पाथ। यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे सोचते होंगे, ठीक है, आपके मन में ये डाउट आता होगा, डर आता होगा कि आ, क्या मैं सही रास्ते पे हूँ। तो एंजल्स आपसे बोलना चाहते हैं कि आप बिल्कुल सही रास्ते पे हैं। जो भी आपने रिसेंटली अपनी लाइफ में कुछ डिसीजन लिए हैं, एडजस्टमेंट लिए हैं, अगर आपने अपना पर्सपेक्टिव जो चेंज किया है वो आपने बहुत अच्छा किया है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ये आपको ही फ़ायदा देने वाला है।
एक ही जगह पे स्टक होकर रहना आपके लिए बिल्कुल भी फ़ायदेमंद नहीं है। इतने टाइम से आप यही कर रहे थे जिसकी वजह से आपको कोई पॉजिटिव रिजल्ट या चेंजेस नहीं दिख रहे थे। आर्कएंजल यहाँ पे यूरियल के आने का मतलब है कि बहुत क्लोज आपका कोई लवर है जो आपके बारे में इस समय याद कर रहे हैं, वो आपके बारे में इतना ज़्यादा सोच रहे हैं और उनसे आप बहुत जल्दी मिल जाएंगे, वो भी अचानक से। यहाँ पे वर्ड आया है अचानक से। नंबर है 12, 41, 48, 25, 24, ठीक है। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी, इस समय करेंटली आपके पर्सन बहुत ज़्यादा दुविधा में है। ऐसा लगता है उनके पास कोई दो ऑप्शन है और उनमें से उनको एक सिलेक्ट करना है, जिसके लिए वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड है। एक तरफ दिल है और एक तरफ दिमाग है, जिसमें अगर बैलेंस नहीं रहा तो आपके पर्सन जो है डिले कर रहे हैं आने में, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे इंडिसीजन का कार्ड आया है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आपको जो है बहुत बुरी तरीके से धोखा दिया गया है, आपको जो है आपके साथ वादे तोड़े गए हैं, आपके दिल तोड़ा गया है। यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि जब आप उनका याद कर कर के उनको वेट कर रहे हैं तो आपको ऐसा लगता हो कि अब तो टाइम हो गया है, तो अब तो है शायद वो नहीं आएंगे, ठीक है। जो चाल उन्होंने इतनी तगड़ी चली है ना, तो शायद अब वो नहीं आएंगे क्योंकि ये चेंज नहीं होंगे। लेकिन यहाँ पे एंजल्स का कार्ड आया है एडजेसेंट पॉसिबिलिटीज़। आपको ये लगता होगा या तो कॉल करेंगे या तो मिलने आएंगे, तो मैसेज नहीं आ रहा तो शायद नहीं आएंगे। लेकिन यहाँ पे एडजेसेंट पॉसिबिलिटीज़ का मतलब ये है कि मान लीजिए जो रास्ता आपने सोचा भी नहीं है ना, वो उस रास्ते भी आपके पास आ सकते हैं। जी हाँ, जो आपकी कल्पना से, जो आपकी सोच से परे है, अब ऐसा कुछ तो होने वाला है कुछ दिनों में या कुछ घंटों में मुझे नज़र आ रही है, क्योंकि जो फीलिंग्स है वो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ऐसा लग रहा है कि कुछ तो ऐसा चेंज होने वाला है जिसकी आपने उम्मीद नहीं की थी, इसलिए आया है एडजेसेंट पॉसिबिलिटीज़, ठीक है। क्या चेंज आने वाला है, आइए वो देखने की कोशिश करते हैं। क्या आपके पर्सन की तरफ से चेंज आने की संभावना है? Soulmate, yes this is your soulmate. अगर आप ये सोच रहे थे ये पर्सन आएंगे कि नहीं, yes this is your soulmate, आपके पास आके रहेंगे। देखिए कितना भी सेपरेशन हो आपके पास पहुंच के रहेंगे। Unrequited love, there is not enough attraction और chemistry to keep this relationship going. आपको ऐसा फील हो रहा है कि मे बी वो मेरे पास नहीं आ सकते, क्योंकि हो सकता है कि बहुत ज़्यादा आपको ऐसा लग रहा है कि अब तो कोई केमिस्ट्री रही नहीं, बॉन्डिंग नहीं रही, नहीं, लेकिन ये आपकी सोलमेट ही है। पास्ट लाइफ रिलेशनशिप देख लीजिए, someone from your past is coming back, that is you have known each other before. ये आपका पास्ट लाइफ रिलेशनशिप है इस पर्सन के साथ, इसीलिए वो ख़त्म ही होने का नाम नहीं रह रहा। कुछ ना कुछ करके किसी ना किसी रास्ते से ये आपके पास दोबारा लौट कर पहुँचेंगे, क्योंकि जब तक ये साइकिल कंप्लीट नहीं होगा आप दोनों जो है एक दूसरे से अलग होते रहेंगे, होते रहेंगे, लेकिन इवेंचुअली लास्ट में आप दोनों का रियूनियन होके ही रहेगा।
Honeymoon, enjoy the bliss of holiday time together हो सकता है आप जब कहीं घूमने जा रहे हो या फिर आप घूमने गए हो साथ में किसी जगह पे जो हनीमून की आपको याद दिलाता हो। Attraction, you attract romantic love by enjoying the moment fully. देख लीजिए, आप खुद में खो जाइए, जो चीज़ें आपको रिलीज़ करने की ज़रूरत है, नेगेटिविटी, डाउट, वो सारा कुछ रिलीज़ कर दीजिए और फिर आप देख लीजिएगा किस तरीके से आप रोमांटिकली अट्रैक्टिव हो जाएंगे और वो खुद आकर आपको चेज़ करने की कोशिश करेंगे, चेज़ करने लग जाएंगे। एक कार्ड और दीजिए एंजल्स, वेरी सून कार्ड देख लीजिए, very soon. Clearly decide what you want so that it comes to your life. जैसे कि हमने बोला था कि luck is on your side, तो इसीलिए बोल रहे हैं वेरी सून, बहुत जल्दी, अब उनसे रुका नहीं जा रहा, जो उनके जो उनके पेशेंस का लेवल है वो क्रॉस हो चुका है। बहुत जल्दी आपके पास आने वाले हैं और किसी भी वक्त ये आते ही होंगे। मेक श्योर कि आप तैयार रहें, रेडी रहें, आपको क्या बोलना है, क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको भूलनी नहीं है, क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको अपने दायरे में रह के उनको बोलनी है और उनसे आंसर्स मांगने हैं। फिर आपके हाथ में है कि आपका रीयूनियन होने के बाद आपको उनके साथ क्या करना है। जल्दी से जाके इसी से रिलेटेड एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में न्यू लिंक आ गया है वीडियो का, उसको देख लीजिएगा। और हाँ, किसी भी कीमत पर उसको मिस नहीं करना है क्योंकि ये और वो वीडियो बिल्कुल आपस में रिलेटेड है। ये रीडिंग कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। एक चीज़ और कि जैसे कि आपका अनएक्सपेक्टेड यूनियन हो जाए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर, क्योंकि आपकी जो भी स्टोरी सुन के या फिर आपकी जितनी भी रीयूनियन रिकन्सिलिएशन देखकर मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। So God bless you all. जल्दी से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके रीडिंग देख लीजिए। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक करके कमेंट करके ज़रूर जाइएगा। God bless you and love you all.